तो दोस्तों आज है 12 मार्च 2024। बाजार में आज बहुत ही ज़्यादा वॉलिटिलिटी हमें देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 22,335 पॉइंट पे, यानी एकदम फ्लैट में। और इस बारे में कल रात की साढ़े दस की वीडियो में हम लोग थोड़ा चर्चा भी किए थे। अच्छा, जिनको यकीन नहीं हो रहा है प्लीज़ एक बार रिविजिट कीजिए वीडियो पे, और आखिरी जो 3 मिनट है प्लीज़ एक बार चेकआउट करना। उस आखिरी 3 मिनट में मैं 2 बार मेंशन किया था कि जब तक ना निफ्टी 50 22,500 क्रॉस करके ऊपर सेटल हो जाए तब तक बाजार वॉलेटाइल रहने का ही सबसे ज़्यादा चांस है। और वैसे ही आज हमें देखने को मिला, शुरुआत में देखिए एकदम फ्लैट ओपन, फिर एकदम से तेज़ी, फिर एकदम से करेक्शन, फिर देखिए पूरा पूरा आप देख लीजिए आज बाजार मतलब कैसा था, कितना ख़राब मार्केट। अब चलो बाजार जैसा भी था एटलीस्ट गिरावट नहीं हुआ मार्केट में, बट आपकी पोर्टफोलियो हो सकता है कुछ और ही बात बोल रहा है यहाँ पे, क्योंकि पोर्टफोलियो का आज पूरा दफा रफा हो गया, मतलब एकदम धजिया उड़ गया आप बोल सकते हो। मेरा तो वही है। बाकी दोस्तों आपका क्या स्टेटस है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। तो इसके पीछे मेन रीज़न है मिड कैप कंपनी और स्मॉल कैप कंपनी, साथ में पीएसयू सेक्टर में गिरावट। अब इसके पीछे जो जिम्मेदार है ना वो दोस्तों खुद सेबी है। मैं आपको एक बार लिख के देता हूँ कौन जिम्मेदार है, सेबी। क्यों जिम्मेदार है मैं आपको बताऊंगा आगे, आप देखते जाइए। पहले आप ये देख लीजिए आज की डेट में बड़े सेक्टर में एज सच कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं हुआ। चाहे हम बैंक निफ्टी की बात करें, बैंक निफ्टी ऑलमोस्ट फ्लैट में क्लोजिंग दिया मार्केट के साथ। सेम चीज़ हमें देखने को मिला दूसरे जो बड़े सेक्टर है मैं आपको दिखाता हूँ, IT sector देखिए आज पॉजिटिव में क्लोजिंग हुआ। तो देखिए IT sector और बैंकिंग सेक्टर इसको अगर हम ऐड कर ले, यहीं पे देखिए सबसे ज़्यादा वेटेज आपको दिख जाएगा, और जिसके चलते आज बाजार वॉलेटाइल जरूर था बट एटलीस्ट कोई गिरावट नहीं हुआ। अब चलिए मैं आपको सीधा सीधा न्यूज़ के ऊपर लेके चलता हूँ। ये है दोस्तों मेन रीजन, सेबी चीफ। तो सेबी का जो चेयरमैन है उनके तरफ से कुछ ऐसा स्टेटमेंट दिया, SEBI chief flag bubble in mid cap small cap space. और उसके बाद दोस्तों इंपैक्ट आज सीधा सीधा मिड कैप में भी देखने को मिला, स्मॉल कैप में भी देखने को मिला, इवन उसके साथ साथ पीएसयू सेक्टर में भी देखने को मिला। आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इनके तरफ से क्या एक्चुअली स्टेटमेंट दिया। The security and exchange board of India यानी SEBI chairperson Madhabi Puri Buch on Monday raised concern. तो मंडे मतलब कल रात को एक्चुअली स्टेटमेंट दिया था। ओवर स्ट्रेच वैल्यू, मैं आपको थोड़ा यहाँ पे दिखाता हूँ हाईलाइट करके, ये देखिए ये वाला पार्ट को आप थोड़ा ध्यान से पढ़ना। Over stretch valuation of small and mid cap stock. आप समझ रहे हो ना कि क्यों आज स्मॉल कैप मिड कैप साथ में पीएसयू क्यों, वो भी मैं आपको बता दूंगा। खास करके small cap and mid cap company की जो शेयर है वहां पे गिरावट देखने को मिला, which are generally, uh, favourite by retail investor. देखिए ये बात तो एकदम ही सही है, एकदम ही सही है, because, uh, जो बड़े इन्वेस्टर्स अक्सर हमने देखा एफ आई एस और डी आई एस द्वारा बड़े इन्वे-, uh, जो बड़े कंपनी है, ब्लू चिप कंपनी, बैंक्स हो गया, वहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं। बट रिटेल इन्वेस्टर्स का जो होल्डिंग है ना वो एक्चुअल में ये इन्होंने सही बोला कि small cap company mid cap company में सबसे ज़्यादा है। और इस चीज़ को भी इन्होंने हाईलाइट किया कि have continued to enjoy their, uh, patronage through the monthly purchase mandate to mutual fund build around such investment theme. साथ में देखिए उन्होंने कुछ ऐसा भी किया, अ, कहाँ है देखिए, There are pocket of froth in market, some people call it bubble, some may call it fourth froth. ठीक है, तो इनके तरफ से ये स्टेटमेंट दिया। उसके बाद देखिए it, it may be too appropriate to allow that froth to keep building. तो एक्चुअली देखा जाए कि इनकी तरफ से इस टाइप की स्टेटमेंट आने के बाद एक्चुअली बाजार में आज मिड कैप और स्मॉल कैप सेक्टर में गिरावट हुआ। देखिए ये सेम न्यूज़ को अलग-अलग मीडिया ने, अ, कवर किया, जैसे कि आप देख सकते हो। पहले मैं आपको दिखाता आपकी इकोनॉमिक टाइम की वेबसाइट में, आप देखिए दूसरा लाइव मिंट की वेबसाइट में कुछ इस तरह का लिखा कि SEBI chief flag risk of bubble in stock market. मतलब यहाँ पे पूरा stock market में नहीं, बेसिकली इन्होंने मिड कैप और स्मॉल कैप को ही टारगेट किया। उसके साथ साथ दोस्तों आप अगर इस चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो आपको अच्छे से याद होगा, कल दोस्तों मैं आपको एक वीडियो में ये भी दिखाया था कि कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ जो कि एक, अ, डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनी है, इसके पहले भी बहुत सारे, अ, शेयर को, अच्छे अच्छे कंपनी के शेयर को 40% 50% डाउनग्रेड किया था। और आज की डेट पे मतलब लास्ट डे हमने देखा था कि पीएसयू सेक्टर को भी दोस्तों यहाँ पे डाउनग्रेड किया। इनके तरफ से बुक प्रॉफिट मतलब प्रॉफिट बुकिंग करने का रिकमेंड भी किया गया था, और जिसके चलते आज हमने क्या देखा, ना केवल मिड कैप कंपनी, ना केवल स्मॉल कैप कंपनी, उसके साथ साथ पीएसयू सेक्टर का भी पूरा धज्जिया उड़ चुका है, है ना। होपफुली दोस्तों क्लियर हो चुका है कि किस वजह से आज बाजार में कोई बहुत बड़ा गिरावट या क्रैश ना होने के बावजूद भी आपकी पोर्टफोलियो में बहुत बड़ा क्रैश देखने को मिला, है ना। अब चलिए इसके ऊपर हम बात करेंगे थोड़ा बाहर की बाजार। तो देखिए डाउ जोन्स की बात करें, कल रात में थोड़ा बहुत पॉजिटिव में जरूर क्लोजिंग दिया, बट नैस्डैक <coughs> सॉरी थोड़ा बहुत करेक्शन भी देखने को मिला। बाकी बात करें आज सुबह से डाउ जोन्स की फ्यूचर में कोई बहुत बड़ा तेज़ी नहीं था और बहुत बड़ा गिरावट भी नहीं था, ऑलमोस्ट फ्लैट चल रहा है। नैस्डैक की फ्यूचर की बात करें, यहाँ पे थोड़ा बहुत तेज़ी था, तो आप कनेक्ट कर पा रहे हो ना आज की डेट पे, खास करके बड़े आईटी कंपनीज में क्यों तेज़ी था, खास करके टीसीएस की बात करें, Infosys की बात करें, विप्रो की बात करें, बिकॉज नैस्डैक की जो फ्यूचर वहाँ पे दोस्तों तेज़ी देखने को मिला। और जिसके चलते मैं आपको क्या कहा था कल रात की साढ़े दस की वीडियो में कि आज बाजार ओपन होने से पहले नैस्डैक की फ्यूचर, डाउ जोन्स की फ्यूचर चेकआउट करना, याद आ रहा है कुछ? तो देखिए इसके पीछे भी मेन यहाँ पे एक बहुत बड़ा रीज़न है। तो मैं आपको देखिए अभी मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ना लगभग पाँच बज के पंद्रह सोलह मिनट पे, ठीक है। अभी देखिए कुछ टाइम बाद, मतलब लगभग, अ, वही कुछ टाइम बाद, मतलब, अ, साढ़े पाँच बजे पे इंडिया का सीपीआई इन्फ्लेशन डेटा आउट होगा फरवरी महीने का, ठीक है। तो देखिए अभी तक तो आउट नहीं हुआ, तो आई गेस कि ये वीडियो जब मैं अपलोड करूँगा तब तक आउट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मैं फाइनल अपडेट जो आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा उसमें डाल दूंगा। और उसके साथ साथ सिर्फ यही नहीं, आज ना केवल इंडिया का बल्कि, अ, यूएस का भी सीपीआई इन्फ्लेशन डेटा आउट होगा, तो उसका भी वीडियो मतलब सेम जो डेटा है मैं आपको आज रात की साढ़े दस की वीडियो में दे दूंगा। और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो, अच्छा बहुत लोग मुझे बोलते हैं कि सा-, साढ़े दस की वीडियो कब आता है, तो देखिए साढ़े दस की वीडियो मतलब साढ़े दस में मैं रिकॉर्ड करता हूँ, वो अपलोड करते करते लगभग पौने ग्यारह बज जाता है ना, कुछ तो टाइम लगेगा, तो पौने ग्यारह के आसपास आप चेकआउट करना, आपको मिल जाएगा वीडियो, ठीक है। जैसे कि कल रात भी आया था, इवन हर रोज़ ही आता है। तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट डेटा है इकोनॉमिकल डेटा, मैं आपको आज रात की साढ़े दस के वीडियो में दे दूंगा। तो देखिए आज ये सारे सेक्टर तो हमने बात कर लिया, पर इसको छोड़ के और भी बहुत सारे सेक्टर्स है, जैसे कि एफएमसी सेक्टर में भी थोड़ा बहुत करेक्शन हुआ। उसको बाद बात करें एनर्जी सेक्टर में भी थोड़ा बहुत करेक्शन देखने को मिला, या हम बात करें, अ, यहाँ पे ऑटो सेक्टर में भी थोड़ा करेक्शन हुआ, फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर में ऐसा कोई आज बहुत बड़ा करेक्शन देखने को नहीं मिला। होपफुली उसको क्लियर हो चुका है।
तो आज जो एक्चुअली बाजार थोड़ा वॉलेटाइल था, इसके पीछे रीज़न ये भी है जहाँ पे एक तरफ कुछ सेक्टर में गिरावट, कुछ सेक्टर में तेज़ी, खास करके बड़े बैंक्स की बात करें जहाँ पे वेटेज काफ़ी बढ़िया, जैसे कि H D F C bank की शेयर देखिए two point three one percent ऊपर आके मूव दिया, क्लोजिंग दिया, सॉरी। रिलायंस इंडस्ट्री की बात करें लगभग zero point six nine percent ऊपर आके क्लोजिंग दिया। टी सी एस की बात करें, ये भी निफ्टी की टॉप टेन वेटेज रखता है, one point seven five percent move किया। सेम चीज़ अगर आप देखेंगे आज Infosys की शेयर भी लगभग zero point eight four percent ऊपर की तरफ मूव करके क्लोजिंग दिया। तो देखा जाए आज की डेट में जो बड़े वेटेज वाली कंपनी की शेयर है उसमें काफ़ी अच्छा मूवमेंट होने के कारण बाजार में कोई बहुत बड़ा ड्रॉप देखने को नहीं मिला। एट द सेम टाइम अब बात करेंगे कुछ ऐसे मिड कैप कंपनीज जो कि आप में से बहुत सारे इन्वेस्टर्स दोस्त द्वारा बार बार कमेंट में पूछा जा रहा था, सर इसके ऊपर कुछ बताइए, इसके ऊपर कुछ बताइए। तो देखिए इसके बारे में हम नेक्स्ट कुछ वीडियो में कवर करेंगे। पहले आप इतना देख लीजिए आज जो जो शेयर्स में एक्चुअली काफ़ी बड़ा क्रैश देखने को मिला, देखते देखते ये सारे शेयर जहाँ पे एकदम पे बहुत बढ़िया रिटर्न दिया था, देखते देखते कहाँ से कहाँ पहुँच गया, इवन ओवर क्या बोलते हैं ओवर सोल्ड जोन पे पहुँच चुका है। एंजल वन की बात करें, प्राइवेट कंपनी है, tata power की बात करें, ठीक है, tata power में भी आज चार परसेंट की क्रैश हुआ, तो इसके बारे में भी हम आगे डिस्कस करेंगे, आप बस देखते जाइए, ठीक है। DEEPAK nitrite की बात करें, अब मज़े की बात यह है कि देखिए जो हमारे SEBI की चीफ है उनकी तरफ से ये तो मेंशन किया कि चलो ठीक है मिड कैप और स्मॉल कैप में बबल है, कभी फट सकता है। अब साथ में उन्होंने ये भी मेंशन नहीं किया एक्चुअली कि कौन कौन सी सेक्टर, बेचारा केमिकल सेक्टर, फुटवेयर सेक्टर, मतलब बेवजह यहाँ पे क्या बोलूँ, मतलब ऐसे पिट गया। अब देख सकते हो ना केमिकल सेक्टर वैसे ही नीचे है, उसके ऊपर और नीचे पहुंच गया। देखिए DEEPAK nitrite की बात करो, और भी बहुत सारे शेयर है, जैसे कि आरती इंडस्ट्री भी देखिए एक परसेंट नीचे क्लोजिंग दिया है ना, टाटा केमिकल भी ढाई परसेंट नीचे क्लोजिंग दिया। तो ये सारे शेयर में काफ़ी हद तक गिरावट देखने को मिला। उसके बाद डिक्सन टेक्नोलॉजी के अंदर भी काफ़ी गिरावट हुआ, two point seven one percent के आसपास ड्रॉप। आ, उसके बाद बात कर, अच्छा इरेडा, इरा तो आज फिर से पाँच परसेंट की लोअर सर्किट लगा। तो देखिए सीधी सी बात है, इसके पीछे रीज़न बहुत ही सिंपल है। एक तो देखिए ये भी मिड कैप कंपनी है, उसके ऊपर पी एस यू शेयर है ना, तो पी एस यू शेयर में वैसे आज गिरावट देखने को मिला। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना, नेक्स्ट वीडियो हम इरेडा और एन एच पी सी को बनाने का सोच रहा हूँ। एक्चुअली कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ भी है, और उसके साथ साथ आप में से बहुत सारे जो हमारे मित्रों की तरफ से बार बार कमेंट में पूछा जा रहा था, सर ये शेयर में क्या करे, कहाँ तक गिरे, कहाँ तक गिरेगा, क्या सेल करके निकल जाए, क्या करे, तो इसके बारे में भी हम थोड़ा डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो देखना मत भूलना, ओके। उसके बाद बात करेंगे कुछ और शेयर्स है, जैसे कि हुडको हो गया, ये भी पी एस यू कंपनी है। उसके साथ साथ आप देख लीजिए एस जी वी एन हो गया, ये भी पी एस यू कंपनी है, है ना। तो ये सारे शेयर में आज काफ़ी क्रैश हुआ, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए आज स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी गिरा, ये भी पी एस यू कंपनी है, यहाँ पे भी गिरा one point nine zero percent. N B C C की बात करें साढ़े तीन परसेंट की गिरावट, एन सी सी की बात करें तीन परसेंट की गिरावट। तो आज देखा जाए पी एस यू सेक्टर में तो काफ़ी बड़ा गिरावट हुआ। आर वी एन एल की बात करें, बेचारा इसका लक लक बहुत ख़राब है, मतलब शेयर गैप ओपनिंग दिया था एक्चुअली कल एक बहुत बढ़िया कॉन्ट्रैक्ट मिलने के बावजूद भी शेयर में गिरावट। बट इसके बीच में मज़ेदार बात यह है कि जियो फाइनेंशियल सर्विस में बम्पर तेज़ी, शुरुआत में देखिए शेयर सीधा सीधा अपना ऑल टाइम हाई को भी टच किया, क्लोजिंग दिया दो परसेंट ऊपर, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, अंबानी जी की जय, ओके। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के मैं वाइंड अप करता हूँ। कोई भी आपका डाउट्स वगैरह प्लीज़ कमेंट के थ्रू बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।